नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप हिंदी सब्जेक्ट की पेडागॉजी देखने जा रहे हैं, जो कि न सिर्फ सीटेट बल्कि किसी भी राज्य की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया, चाहे केंद्रीय स्तरीय शिक्षक भर्ती प्रक्रिया जिसमें पेडागॉजी पूछे जाते हैं, उसमें आपको काफ़ी मदद मिलने वाली है। ये पूरी एक सीरीज चलेगी जिसमें से ये पहला वीडियो होने जा रहा है। इस पूरे सीरीज को अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो मैं दावे से कहता हूं कि 90% से ज़्यादा अंक आप अपने पेडागॉजी में ला सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सभी सब्जेक्ट के पेडागॉजी का डेडिकेटेड प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से सभी सब्जेक्ट्स के पेडागॉजी को देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, भाषा की पाठ्य पुस्तकों में पहेलियों और वर्ग पहेलियों को शामिल करने से क्या होता है? चौथे विकल्प से शुरुआत करेंगे। देखिए, दिया गया है कक्षा कक्ष में परिवेश जीवंत और मित्रवत बनता है। ये तो विकल्प सही है। क्यों सही है? क्योंकि जब पहेली बच्चों से पूछेंगे तो कहीं ना कहीं ये बच्चों के इंटरेस्ट का पार्ट है, पहेली और वर्ग पहेली। तो बच्चे जिसमें इंटरेस्ट लेंगे निश्चित तौर पर वो जो परिवेश होगा, इन्वायरमेंट होगा, वो एक्टिव होगा, जीवंत होगा और एक तरीके से मित्रवत होगा। यानी बच्चे उसमें इंटरेस्ट ले रहेंगे होंगे तो कहीं ना कहीं वो एक्टिव रहेंगे और इसकी वजह से वो जो व्यवहार होगा टीचर और स्टूडेंट के बीच वो मित्रवत होगा। तो ये तो पॉजिटिव था, लेकिन मैं अभी स्टार लगा रहा हूँ, क्यों आपको बाद में पता चलेगा, ठीक है। तीसरे विकल्प की अगर बात करें, देखिए कहा जा रहा है उन्हें कुछ आनंददायक घटकों के साथ पाठ्य पुस्तक को समझने में सहायता करता है। देखिए यहाँ पर जो वर्ग पहेली है वो वो बच्चों में क्रिटिकल थिंकिंग को बढ़ावा जरूर देता है, लेकिन पाठ्य पुस्तक को समझने में सहायता कैसे करेगा? पाठ्य पुस्तक तो अलग कंटेंट वाले सब्जेक्ट्स हैं और जो पहेली है वो तो एक तरीके से बच्चों को बस थिंकिंग करने के लिए, क्रिटिकल थिंकिंग करने के लिए बढ़ावा दे रहा है, तो पाठ्य पुस्तक को समझने में कोई हेल्प नहीं मिलेगा इसमें। तो ये तो निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा विकल्प देखिए, विद्यार्थियों में प्रवाहपूर्ण संप्रेषण योग्यता विकसित करना। देखिए प्रवाहपूर्ण की बात की जा रही है, यानी बिल्कुल फ्लुएंट कम्युनिकेट करने की बात की जा रही है। देखिए पहेली पूछने से बच्चे इंटरेक्शन जरूर करेंगे, लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा उत्तर बताने के लिए या फिर ज़्यादा से ज़्यादा उनके कुछ डाउट्स होंगे तो उनके डाउट्स क्लियर करने के लिए आपसे कम्युनिकेट कर रहे होंगे। इसमें प्रवाहपूर्ण संप्रेषण नहीं होगा, मतलब कि बिल्कुल धारा प्रवाह फ्लुएंट कम्युनिकेशन नहीं होगा। तो ये विकल्प निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक पहला विकल्प देखिए, विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन योग्यता का विकास करता है। ये विकल्प सबसे ज़्यादा पॉजिटिव है और यही आपका उत्तर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब आप बच्चों को पहेली पूछते हैं तो बच्चों को क्रिटिकल थिंकिंग, समालोचनात्मक चिंतन का मतलब क्या होगा? देखिए एक होता है आलोचना और दूसरा होता है समालोचना। आलोचना में किसी भी चीज़ का सिर्फ निगेटिव पॉइंट्स हम लोग देखते हैं और समालोचना में क्या होता है, उसके निगेटिव और पॉजिटिव दोनों पॉइंट्स पर हम लोग चर्चा करते हैं। जैसे कि अगर किसी मूवी का रिव्यू आप देखते हैं तो वो क्या है, वो समालोचनात्मक रिव्यू है, मतलब कि उसमें पॉजिटिव चीज़ें भी बताई जाती हैं और निगेटिव चीज़ें भी बताई जाती हैं। लेकिन कोई ऐसा किसी का व्याख्या करें कि जिसमें केवल निगेटिव बातों का ही चर्चा किया जाए तो वो आलोचना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए समालोचनात्मक चिंतन बढ़ाने में पहेली बहुत ज़्यादा रोल अदा करता है, क्योंकि बच्चों को सोचने के लिए मजबूर करता है। जब पहेली आप बच्चों से पूछेंगे तो वो उसका उत्तर निकालने के लिए जाहिर सी बात है थिंकिंग करेंगे, क्रिटिकल थिंकिंग करेंगे। तो ये समालोचनात्मक चिंतन की योग्यता का विकास कर सकता है पहेली के माध्यम से, ठीक है। तो पहला पॉजिटिव था, लेकिन मैंने चौथे वाले पर स्टार क्यों लगाया था, इस वजह से लगाया था। देखिए अब बच्चा क्रिटिकल थिंकिंग कैसे करेगा, जब बच्चा उस माहौल में ढला होगा और उस माहौल में अपने आप को कंफर्टेबल फील कर रहा होगा, साथ ही साथ उसका जो इन्वायरमेंट होगा, स्कूल का जो इन्वायरमेंट होगा, वह एक्टिवली पार्टिसिपेट करा रहा होगा उस बच्चे को। तो कहीं ना कहीं देखिए एक्टिवली पार्टिसिपेट करना और मित्रवत व्यवहार करना, ये कहीं ना कहीं इसमें पहले से इंक्लूडेड है, क्योंकि बच्चा जब कंफर्टेबल होगा तभी क्रिटिकल थिंकिंग करेगा। तो चूंकि चौथा जो ऑप्शन था वो पहले में इंक्लूडेड है, इस वजह से चौथा ऑप्शन अब गलत हो जाएगा और पहला ऑप्शन जो है वो मोस्ट अप्रोप्रिएट हो जाएगा और यही आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। अगला प्रश्न है, आपकी कक्षा में एक दृष्टिबाधित विद्यार्थी है, एक भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? देखिए बच्चा दृष्टिबाधित है तो आपका रोल क्या है एज ए टीचर आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। पहला विकल्प से शुरुआत करते हैं। कहा जा रहा है कि उस बालक के साथ सहानुभूति भरा व्यवहार करेंगे। जब बच्चे के साथ आप सहानुभूति दिखाते हैं तो कहीं ना कहीं वो उसमें और ज़्यादा हीन भावना आने की संभावना हो सकती है। क्यों? क्योंकि जब आप उसे सहानुभूति दिखाएंगे तो बच्चे को एहसास होगा कि मेरे अंदर कुछ कमी है और मैं उस पूरी कक्षा से अलग हूँ, इसी वजह से टीचर मेरे साथ सहानुभूति दिखा रहे हैं। तो वो बच्चा उसको गलत वे में ले लेके जा सकता है, उसमें हीन भावना को विकसित कर सकता है ये सहानुभूति, इस वजह से ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, बालक को अन्य बच्चों की तुलना में निम्न स्तर के निष्पादन की छूट देंगे। ये कहा जा रहा है कि चूंकि बालक देख नहीं सकता है तो अगर वो कम परफॉर्म भी कर रहा होगा तो भी उसको छूट दे दिया जाएगा कि ठीक है तुम देख नहीं सकते हो इसलिए कम नंबर पा रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ये कहा जा रहा है। देखिए बालक जो है वो दृष्टिबाधित है, बस देख नहीं सकता है, उसकी मानसिक क्षमता कहीं से भी कम नहीं है, तो वो चीज़ों को कैसे सीखेगा, कैसे रिएक्ट करेगा, वो उसकी मानसिक क्षमता पर निर्भर कर रहा है, ना कि उसके देखने या फिर ना देखने से। अगर उसको सही तरीके से जो उसकी आवश्यकता है, जैसे कि दृष्टिबाधित है तो अगर ब्रेल लिपि का इस्तेमाल किया जाए या फिर छू करके महसूस करा करके उसको संप्रत्यय समझाने की कोशिश की जाए तो उसकी मानसिक स्थिति ठीक है, वो उतना ही आउटपुट देगा जितना कि सामान्य बच्चे दे रहे हैं। बस उसको उस हिसाब से माहौल में ढालना है, उसको ब्रेल लिपि और जो भी उसकी आवश्यकता है उसको अवेलेबल करानी है। तो ये कह रहा है कि उसको निम्न स्तर के निष्पादन के लिए छूट देंगे, यानी कम भी सीख रहा है, कम अधिगम कर रहा है, तो भी उसको एक तरीके से कहेंगे ठीक है तुम नहीं देख पा रहे हो तो ये ठीक है कि तुम नहीं देख पा रहे हो इस वजह से तुम कम ही सीख रहे हो तो भी चलेगा। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसकी मानसिक स्थिति ठीक है, बस उसको सही से रिप्रेजेंट करने की आवश्यकता है जो भी कॉन्सेप्ट आप पढ़ा रहे हैं। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, नियमित कक्षा कार्य में उसकी मदद करेंगे और उसके साथियों को मदद करने के लिए कहेंगे। देखिए जब भी बच्चे को आप मदद कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो दूसरे पर आश्रित होने लगेगा। बच्चे को किसी पर डिपेंडेंट नहीं बनाना है, क्योंकि जब वो अपनी पढ़ाई पूरी करके आम जीवन में निकलेगा तो कहीं ना कहीं उसको अकेले ही अपने पूरे जीवन को व्यतीत करना है और सभी समस्याओं को अकेले ही हैंडल करना है। तो भले ही आज आप कक्षा में उसकी हेल्प कर रहे हैं, लेकिन बाद में कोई हेल्प करने वाला नहीं रहेगा। तो किसी को किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना बनाया जाए, ये महत्वपूर्ण है। और ये जो विकल्प है वो डिपेंडेंट बनाने की बात कर रहा है। ये होना चाहिए कि प्रत्येक बालक अपने आप में इंडिपेंडेंट होना चाहिए, नहीं स्वतंत्र होना चाहिए। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, उस बालक के साथ सामान्य व्यवहार करेंगे और उसे श्रव्य सामग्री के साथ द्वारा सहायता करेंगे। ये विकल्प सबसे ज़्यादा पॉजिटिव है। क्यों? क्योंकि बच्चे की आवश्यकता ये है कि उसे या तो ब्रेल लिपि दिया जाए या तो श्रव्य सामग्री दिया जाए, जिसको सुन करके वो चीज़ों को समझ सकता है। भले वो दृष्टिबाधित है, देख नहीं सकता, लेकिन उसकी कान ठीक है, वो सुन करके संप्रत्यय कॉन्सेप्ट को समझ सकता है। और साथ ही साथ सामान्य व्यवहार करने से फ़ायदा ये होगा कि बच्चे में हीन भावना नहीं आएगी, वो अपने आप को उस कक्षा का, उस परिवेश का एक हिस्सा समझने लगेगा जब उसके साथ आप सामान्य बच्चों की तरह ही व्यवहार कर रहे होंगे। तो ऑप्शन नंबर चार सबसे ज़्यादा पॉजिटिव था और यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों के आकलन के दौरान एक भाषा शिक्षक को मुख्य रूप से निम्नलिखित में से एक पर ध्यान देना चाहिए। तो कौन सा एक विकल्प आप चुनते अगर आप एक भाषा शिक्षक होते और अभ्यर्थियों का आकलन यानी कि असेसमेंट कर रहे होते? तो चलिए पहले विकल्प से हम लोग शुरुआत करेंगे। पहला विकल्प दिया गया है औपचारिक साप्ताहिक परीक्षा और उसे प्रगति पत्र में दर्ज करना। देखिए प्रगति पत्र को यहाँ पर अगर पोर्टफोलियो बोला जाए तो पोर्टफोलियो के संदर्भ में कहा गया है कि सप्ताह के अंत में परीक्षा लिया जाए और उसमें कितना बच्चा सीख पाया है उसको पोर्टफोलियो में मेंशन किया जाए। तो देखिए ये विकल्प निगेटिव है। क्यों? क्योंकि एनसीएफ 2005 और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 औपचारिक ही नहीं बल्कि अनौपचारिक तरीके से भी बच्चों के आकलन की बात करता है। बच्चा कक्षा में जो कुछ भी गतिविधि कर रहा है उस गतिविधि के दौरान उसका मूल्यांकन किया जाए, उसी समय उसका मूल्यांकन किया जाए कि बच्चा उस समय कितना सीख पा रहा है। तो यहाँ पर केवल औपचारिक साप्ताहिक परीक्षा कहा गया है, जबकि सप्ताह के अंत का आप वेट नहीं करेंगे एज ए टीचर, बल्कि कक्षा में कोई भी गतिविधि कराई जा रही है तो उस गतिविधि के दौरान अनौपचारिक तरीके से भी उसका मूल्यांकन किया जा सकता है और उसको पोर्टफोलियो में मेंशन किया जा सकता है। तो पहला निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, एक अवधि के अंत में परीक्षा लेना जो उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण घोषित करने में सहायता करे। एक अवधि के अंत में मतलब क्या कि आपका जब पूरा सेमेस्टर खत्म हो गया या फिर पूरा वर्ष का पढ़ाई खत्म हो गया, यानी कि जो वार्षिक परीक्षा होती है या फिर सेमेस्टर एग्जाम होता है उसके बारे में बात कहा जा रहा है। देखिए ये हमेशा निगेटिव होता है। उत्तीर्ण करना, अनुत्तीर्ण करना, पास करना, फेल करना, निश्चित तौर पर आज के समय की डिमांड जरूर है कि साल भर के दौरान आपने कितना सीखा, लेकिन देखिए बच्चे को सीखना बच्चे का आकलन करने का प्रमुख उद्देश्य ये है कि बच्चे को कहीं समस्या तो नहीं आ रही है सीखने में। तो ये आप कब चेक करेंगे? जब कोई कॉन्सेप्ट आप बताएँ तभी तो चेक करेंगे कि बच्चे को कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत है या नहीं। क्योंकि मान लीजिए उस कॉन्सेप्ट पर आधारित कोई अगला कॉन्सेप्ट आप पढ़ाने जा रहे हैं, जब बच्चे को पहला ही कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया तो दूसरा कॉन्सेप्ट और उसके आगे वाले कॉन्सेप्ट तो वो पहले से ही डाउटफुल रहेगा, क्योंकि पहला कॉन्सेप्ट उसे समझ नहीं आया और आगे के कॉन्सेप्ट उस पर डिपेंडेंट है। तो बच्चा जब सीख रहा है उसी समय मूल्यांकन होना चाहिए, ना कि वर्ष के अंत में मूल्यांकन होना चाहिए। ये बच्चों को एक तरीके से फाइनल एग्जाम के लिए ठीक है, लेकिन मूल्यांकन आकलन के लिए सही नहीं है, ठीक है। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, भाषा के अभ्यास में वृद्धि और विविधता लाने हेतु प्रतिदिन कक्षा कार्य एवं गृह कार्य के रूप में दत्त कार्य देना। अब बच्चे को आप केवल होमवर्क दिए जा रहे हैं, केवल होमवर्क दिए जा रहे हैं, तो इसका भी कोई खास रोल नहीं रह जाएगा। बच्चे को आप कॉन्सेप्ट सिखाइए, होमवर्क देने का मतलब इस सेंस में होना चाहिए कि बच्चा जो कक्षा में सीखा है क्या वो आ, सही से सीखा है अथवा नहीं। होमवर्क का आकलन करके आप ये चीज़ पता लगा सकते हैं कि बच्चे को कॉन्सेप्ट समझ में आया है या नहीं। लेकिन लगातार केवल होमवर्क पर ही बेस बेस्ड रहना या फिर कक्षा कार्य बार बार बच्चे को केवल उसी में बिजी रखना, तो ये बच्चा मशीन बन रहा है, कुछ नया नहीं सीख रहा है। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, शिक्षार्थियों के निष्पादन, निष्पादन को अंग्रेजी में आउटपुट बोलते हैं, मतलब कि बच्चा कितना सीखा है। निष्पादन के बारे में विविध तरीकों से जानकारी एकत्रित करना। अब विविध तरीके कौन-कौन से हो सकते हैं? देखिए यहाँ पर बात की गई थी औपचारिक की, और विविध तरीके में अनौपचारिक तरीके भी आ सकते हैं। जैसे कि जरूरी नहीं है कि बच्चे का मूल्यांकन पेपर पेंसिल पर किया जाए, ये हो सकता है कि कोई गतिविधि कर रहा है तो उसी के दौरान आप उसका अवलोकन करके अनौपचारिक तरीके से उसका आकलन कर रहे होंगे। तो यही कहा जा रहा है कि विविध तरीके से जानकारी एकत्रित करना और उसे शिक्षार्थियों एवं उनके माता-पिता के साथ साझा करना। अब देखिए शिक्षार्थी के साथ जब आप साझा करेंगे तो शिक्षार्थियों को भी ये समझने में अवसर मिलेगा कि बच्चे मतलब उसकी खुद की अधिगम में प्रगति कैसी है, तो वो उस हिसाब से अच्छा परफॉर्म करने के लिए तैयारी कर रहा होगा या फिर और अच्छा प्रयास करेगा। और साथ ही साथ माता-पिता को भी ये जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि बच्चे केवल औपचारिक तरीके से विद्यालय में नहीं सीखते, अनौपचारिक तरीके से घर पर भी सीखते हैं, माता-पिता के संपर्क में आने से भी सीखते हैं। तो उनको भी ये जानना बेहद जरूरी है कि बच्चा किस हिसाब से सीख रहा है या फिर उसकी प्रगति कैसी है सीखने में। तो ये सबसे ज़्यादा पॉजिटिव था, इस वजह से ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल सटीक उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रंगीन चित्रों एवं बड़े अक्षरों वाले मुद्रित बड़ी पुस्तक के उपयोग के बारे में सही नहीं है? जो निगेटिव सेंस में होगा वहीं आपका उत्तर होगा, क्योंकि सही नहीं है पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। देखिए कहा जा रहा है कि यह एक ऐसा सृजनात्मक एवं कलात्मक अधिगम वातावरण प्रदान करती है जिसमें बच्चे अधिक प्रतिक्रिया देते हैं। देखिए बच्चों के किताब में आप जितना रंगीन चित्र देंगे और जितना बड़े-बड़े अक्षर मुद्रित करेंगे, बच्चे उससे आकर्षित होते हैं चित्रों को देख करके। तो चित्रों को जैसे ही वो देखेंगे तो कहीं ना कहीं उनमें कलात्मक अधिगम और सृजनात्मक अधिगम आएगा। कैसे? अब चित्र में मान लीजिए उसके पुस्तक में किसी जंगल का चित्र बना है, तो जंगल देख करके बच्चा समझेगा कि इसमें कौन-कौन से जानवर हो सकते हैं, तो वो उसका मौलिक विचार है। देखिए वो उस, उस चित्र में मेंशन नहीं किया गया कि इसमें कौन-कौन से जानवर होंगे, लेकिन वो अपने आप से विचार करने लगता है कि इसमें घोड़ा भी होगा, इसमें भालू भी होगा जिसका राजा शिकार करने के लिए जा सकता है। तो ये क्या है? ये उसके मौलिक विचार हैं जो कि सृजनात्मकता में बढ़ोतरी करने में उसमें मदद करेंगे। तो ये तो पॉजिटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा क्योंकि निगेटिव सेंस में आपसे पूछा गया है। ठीक है, अब चलिए दूसरे विकल्प की बात करते हैं। यह एक ऐसा बाल केंद्रित, बाल केंद्रित वातावरण प्रदान करती है जिसमें अमूर्त संकल्पनाएं पाठ्य सामग्री चित्रों द्वारा सांकेतिक रूप से दर्शाई जाती है। अमूर्त कहने का मतलब कि जो बच्चे प्रत्यक्ष रूप से नहीं देख रहे हैं, जैसे कि अभी मैंने एक जंगल का उदाहरण लिया था, तो मान लीजिए उस जंगल में एक तरीके से घोड़े का चित्र बना होगा और उस पर राजा बैठा होगा, तो उससे बच्चे समझ पा रहे होंगे अमूर्त संकल्पना, यानी कि एक कॉन्सेप्ट बना पा रहे होंगे राजा शिकार करने गए होंगे और भालू या फिर शेर का शिकार कर रहे होंगे। तो ये क्या है, बच्चा वो शिकार होते हुए देख नहीं रहा है, लेकिन अमूर्त चीज़ों की भी संकल्पना अपने अंदर बना ले रहा है। ठीक है, तो और इसको सांकेतिक रूप में दर्शाया जाता है। कैसे? किताब में जैसे चित्र बना हुआ है तो वो संकेत ही तो है, वो एक तरीके से सांकेतिक भाषा ही तो है। तो ये बिल्कुल पॉजिटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा क्योंकि निगेटिव सेंस में पूछा गया है। बात करेंगे तीसरे विकल्प की। देखिए कहा जा रहा है यह साक्षरता अभ्यास के साथ साथ भाषा अर्जन के लिए संदर्भ प्रदान करती है। देखिए भाषा अधिगम और भाषा अर्जन दो चीज होता है। जब वातावरण के संपर्क में आने की वजह से आप लैंग्वेज को एक्वायर कर लेते हैं तो वो भाषा अर्जन है, और जब अधिगम करने के लिए जब प्रयास के माध्यम से आप किसी भाषा को सीखते हैं, मतलब ग्रामर के वजह से ग्रामर सीखने के बाद भाषा को सीखते हैं, तो वो भाषा का अधिगम होता है। तो देखिए यहाँ पर जब आप चित्रों को दिखाएंगे पुस्तक में बच्चों को, तो कहीं ना कहीं वो सिंबल्स हैं और उस सिंबल्स को देखते हुए बच्चे जो है वो पूरे माहौल को समझने की कोशिश कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लैंग्वेज तो एक्वायर हो ही रहा है। जैसे कि उस चित्र को देख करके कुछ ना कुछ वो चित्र बयान कर रहा होगा कि एक्चुअली में हुआ क्या था। राजा जब घोड़े पर बैठा था तो वो पूरा माहौल बन गया कि राजा शिकार करने के लिए गया था और ये ये घटनाएं घटी होंगी। तो वो क्या है, वो लैंग्वेज को एक्वायर कर रहा है, ठीक है, सिंबल के फॉर्म में। तो ये भी आपका पॉजिटिव था, इसलिए उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें ऑप्शन नंबर चार की, देखिए यह पाठ्य पुस्तकों की पाठ्य पुस्तकों से अच्छी है तथा कक्षावार पाठक या विद्यार्थियों के रूप में पाठ से जुड़े अभ्यास से मुक्त है। ये कहा जा रहा है कि पाठ से जुड़े अभ्यास से मुक्त है। तो आप प्राइमरी स्तर के बच्चों को के किताबों को देखेंगे तो उसमें बड़े-बड़े चित्र होते ही हैं, उसमें बड़े-बड़े अक्षर प्रिंटेड होते ही हैं। तो ये कहा जा रहा है कि ये उनके अभ्यास से मुक्त होता है, ऐसा नहीं है। बच्चे को जब आप पुस्तक में देखेंगे तो लास्ट में उनको अभ्यास भी दिया गया रहता है। तो ये कहना कि अभ्यास से मुक्त होता है और उनके पाठ्य पुस्तकों से अच्छा होता है, ये निगेटिव था और इस वजह से यही आपका सही उत्तर हो जाएगा क्योंकि प्रश्न में निगेटिव आपसे पूछा गया था।
अगला प्रश्न है, बच्चे एक या एक से अधिक भाषाओं के ज्ञान के साथ विद्यालय आते हैं। एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान बच्चों को किसमें सहायता करता है? चौथे विकल्प से हम लोग शुरुआत करते हैं। चौथा विकल्प दिया गया है अधिक अंक प्राप्त करने के लिए उन भाषाओं की लिपि सीखने में। ये विकल्प निगेटिव है। जहां पर भी आपको अधिक अंक नंबर के लिए होड़ दिखे तो वो हमेशा निगेटिव होता है, कभी भी आपका उत्तर होगा नहीं। और वैसे भी मैं यहाँ पर बता दूं कि बच्चे भाषा इस वजह से सीखते हैं ताकि वो अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस कर पाएँ, ना कि अधिक अंक पाना भाषा को सीखने का कभी उद्देश्य होता ही नहीं है। एक दूसरे से इंटरेक्शन कर पाएँ, कम्युनिकेट कर पाएँ, इस वजह से भाषा को सीखा जाता है, ना कि नंबर पाने के लिए। तो चौथा विकल्प निगेटिव, तो आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, अन्य विद्यार्थियों के साथ ना जुड़ने और संवेदनशील होने में। अब देखिए, बच्चा अगर कम, भाषा सीखा है तो जाहिर सी बात है अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए सीखा होगा, दूसरों से वार्तालाप करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए सीखा होगा। और विकल्प क्या कर रहा है कि दूसरे विद्यार्थियों से के साथ ना जुड़ने के लिए, तो ये तो बिल्कुल ही निगेटिव है। भाषा सीखा ही इसीलिए जाता है ताकि हम लोग कम्युनिकेट कर पाएँ दूसरे वस्तु, दूसरे विद्यार्थियों से या फिर दूसरे लोगों से इंटरेक्शन करके जुड़ पाएँ। और ये ना जुड़ने की बात कर रहा है, निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, राष्ट्र के रीति रिवाज एवं अन्य संस्कृतियों को समझने में। देखिए, रीति रिवाज को समझने के लिए भाषा की आवश्यकता नहीं है, एक या एक से अधिक भाषा की आवश्यकता नहीं है। आज हम लोग साउथ इंडियन की देखते हैं, रीति रिवाज को भी देखते हैं, उनके भी कल्चर को देखते हैं, लेकिन क्या हमें मलयालम, तेलुगु ये सभी भाषाएं आती हैं? नहीं आती हैं। रीति रिवाज जो है वो अपने आप में एक लैंग्वेज होता है। उनके बॉडी लैंग्वेज, उनके जेस्चर्स, उनके हाव भाव को देख करके हम समझ सकते हैं कि हाँ ये इनके रीति रिवाज हैं। हमें ये आवश्यकता नहीं है कि हम मलयालम और तेलुगु सीखने जाएँ। तो भाषा केवल इसलिए नहीं सीखा जाता कि राष्ट्र के रीति रिवाज और अन्य संस्कृतियों के बारे में समझना है। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर एक देखिए, अन्य भाषाओं एवं नए विषयों को आसानी से सीखने में मदद करता है। कैसे देखिए, अन्य भाषाओं को सीखने में कैसे मदद करेगा? जैसे कि आपने अंग्रेजी में ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड पढ़ा होगा। बच्चे को जब अंग्रेजी पढ़ाया जाता है तो जो कठिन शब्द आते हैं उसका बच्चे के मदर टंग में ट्रांसलेट करके बताया जाता है। अब बच्चे के लिए मदर टंग क्या है? वो आसान है। क्यों? क्योंकि बच्चा अपने जन्म से ही वातावरण में ही मदर टंग सीखा हुआ है। तो जब फॉरेन लैंग्वेज को, अंग्रेजी भाषा को या फिर किसी दूसरे फॉरेन लैंग्वेज के कठिन वर्डों को उसके मातृभाषा में बताया जाएगा तो वो उसे समझने में उसे आसानी होगी। तो वहीं कहा जा रहा है कि अन्य भाषा एवं विषयों को आसानी से सीखने में जो भाषा होते हैं वो मदद करते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक पॉजिटिव था और यही आपका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, कक्षा तीन के विद्यार्थी की कॉपी को देखते समय भाषा की एक शिक्षिका ने कुछ त्रुटियां देखी और महसूस किया कि, मान लीजिए कि आप टीचर रहते भाषा के और कुछ त्रुटि देखते तो क्या महसूस करते, वही प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। पहला विकल्प दिया गया है, बच्चे लापरवाह हैं इसलिए वे त्रुटियां करते हैं। देखिए, कई मनोवैज्ञानिकों के द्वारा ये सिद्धांत दिया गया है, भूल एवं त्रुटि का सिद्धांत। बच्चे गलती के माध्यम से भी सीखते हैं। गलती बच्चा कर रहा है तो ये समझ में आ रहा है कि बच्चा समझने का प्रयास किया होगा और हो सकता है कि गलती किया होगा। लेकिन अगर मान लीजिए बच्चा कुछ गलती ही नहीं किया तो आप तो ये भी कह सकते हैं ना कि बच्चा रटा हुआ है, इस वजह से रटी रटाई चीज़ों को लिख रहा है कि उसमें कोई गलती ही नहीं है। आज हम लोग मनुष्य जाति से संबंधित है, मनुष्य को गलतियों का पुतला कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि मनुष्य अपने अनुभव से सीखता है, और अनुभव कैसे आएगा? जब आप गलती भी करेंगे और सही काम भी करेंगे, तो गलतियों से भी मनुष्य सीखता है। और ये क्या कह रहा है पहला विकल्प कि बच्चे लापरवाह हैं इसलिए त्रुटियां कर रहे हैं, ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, बच्चे त्रुटियां करते हैं एवं दोहरा रहे हैं क्योंकि इसके लिए उन्हें दंड नहीं, दंड नहीं दे रही है। देखिए बच्चे एक तो गलती कर रहे हैं और ऊपर से उसे बार बार दोहरा रहे हैं, और दंड यहाँ पर शब्द आ गया, जिस भी विकल्प में आपको दंड दिख जाए वो एनसीएफ 2005 उसे बिल्कुल ही निगेटिव मानता है दंड को, और इसे निषेध किया गया है। तो दंड वाला विकल्प तो आपका कभी उत्तर होगा ही नहीं, ये देखते ही आपको कट कर देना है। चौथा विकल्प देखिए, एक शिक्षिका के रूप में उसे इस प्रकार की त्रुटियों पर ध्यान नहीं देना चाहिए क्योंकि ये त्रुटियां अधिगम के लिए महत्व नहीं रखती हैं। ये विकल्प बिल्कुल ही गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि देखिए अगर आप उसकी गलतियों पर ध्यान नहीं देंगे तो वो बच्चा समझ जाएगा कि जो मैं सीख रहा हूँ वो सही है, और आगे चल करके वो उस गलतियों को बार बार दोहरा रहा होगा, तो बच्चे का अर्थपूर्ण अधिगम नहीं हुआ। देखिए अधिगम क्या होता है? बच्चे के व्यवहार में परिवर्तन आना प्रयास के माध्यम से। अब प्रयास करके वो गलत कॉन्सेप्ट को सीख लिया है तो ये उसका अर्थपूर्ण अधिगम नहीं है। क्यों? क्योंकि अर्थपूर्ण अधिगम तभी होगा जब बच्चा सही चीज़ सीखे, ना कि गलत चीज़ सीखे। तो ये निगेटिव है, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा, ठीक है। और वैसे भी एज ए टीचर आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते, बच्चा कुछ गलत कॉन्सेप्ट बना रहा है तो, ठीक है। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए, बच्चों की त्रुटियां स्वाभाविक है। क्यों स्वाभाविक है? क्योंकि बच्चे त्रुटियों के माध्यम से भी सीखते हैं, ठीक है, तो ये स्वाभाविक है और उनके अधिगम का संकेतक है। मतलब कि बच्चे प्रयास किए होंगे और प्रयास के दौरान ही त्रुटि हुई होगी, और प्रयास किस लिए कर रहे हैं? सीखने के लिए, अधिगम करने के लिए, तो ये अधिगम का संकेतक हो गया। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका अप्रोप्रिएट है और यही इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे साथियों के साथ सामाजिक अंतःक्रिया से सीखते हैं, एक भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? मतलब कि आपको बता दिया गया कि वाइगोत्स्की ने बताया था कि बच्चे इंटरेक्शन के माध्यम से, अंतःक्रिया के माध्यम से ही सीखते हैं, तो एक भाषा शिक्षक के तौर पर आपको क्या करना चाहिए पूछा जा रहा है। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। कहा जा रहा है अपने पाठ की इस तरह से योजना बनाएं कि वे कक्षा में अकेले बैठे। कौन अकेले बैठे? छात्र अकेले बैठे और कक्षा में अंतःक्रिया एवं बातचीत किए बिना कार्य करें। अब लेव वाइगोत्स्की ने जब सिद्धांत दिया कि अंतःक्रिया से ही बच्चे सीखते हैं और आप उसका अपोज कर रहे हैं कि बच्चे को अलग बैठा दिया जाए ताकि वो एक दूसरे से बात ही नहीं कर पाएगा, जब बात नहीं करेगा, इंटरेक्शन नहीं करेगा, तो उसका तो अधिगम हुआ ही नहीं, तो ये बिल्कुल ही निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, ऐसी पाठ योजना बनाएं जिसमें अंतःक्रिया से बचने के लिए खेल एवं चर्चा शामिल ना किया जाए। फिर ये विकल्प निगेटिव करा। देखिए यहाँ पर रेफरेंस आपको दे दिया गया कि ये उत्तर आपको वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार देना है, यानी कि जिस विकल्प में इंटरेक्शन करने का मौका मिलेगा, अंतःक्रिया करने का मौका मिलेगा, दूसरे से बातचीत करने का, कम्युनिकेट करने का मौका मिलेगा, वही विकल्प सही होगा। और दूसरा विकल्प जो है वो कहीं ना कहीं अंतःक्रिया से बचने की बात कर रहा है, कम्युनिकेशन से बचने की बात कर रहा है, ये आपका निगेटिव था, उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए प्रोत्साहन, पुरस्कार एवं दंड का प्रयोग करें। जहां भी दंड दिख गया, मैं बार बार कर रहा हूं, वो कभी विकल्प आपका सही होगा ही नहीं। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए, जोड़े एवं समूह, जोड़े एवं समूह कार्य के लिए योजना बनाएं ताकि छात्र साथियों के साथ अंतःक्रिया कर सके। देखिए, अब जब बच्चों को ग्रुप में रखेंगे, समूह में रखेंगे तो वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से बातचीत करेंगे, इंटरेक्शन करेंगे। तो यही लेव वाइगोत्स्की का सिद्धांत था कि बच्चे सामाजिक रूप से अंतःक्रिया के माध्यम से सीखते हैं और इसमें सबसे ज़्यादा अंतःक्रिया करने का मौका मिल रहा है, इस वजह से ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तरीका भाषा शिक्षक के द्वारा अपनाया जाना चाहिए? मतलब कि एज ए लैंग्वेज टीचर आप क्या करेंगे, आपसे पूछा जा रहा है। तो पहले विकल्प से शुरुआत करते हैं। दिया गया है धारा प्रवाह बोलने वाले विद्यार्थी को कक्षा में अनुकरणीय विद्यार्थी के रूप में स्वीकारना। मतलब कि आपकी कक्षा में कोई एक ऐसा बालक है जो कि फ्लुएंट बोल रहा है, लैंग्वेज की क्लास में फ्लुएंट बोल रहा है, धारा प्रवाह बोल रहा है, तो आप दूसरे बच्चों को कह रहे हैं कि उसका अनुकरण करो, उसको देख करके उसी की तरफ बोलना सीखो। देखिए, अनुकरण कभी भी अनुकरण के माध्यम से सीखा नहीं जा सकता, अपने खुद के प्रयास से ही सीखा जा सकता है। अगर दूसरे का अनुकरण करने से सीखा जाता तो आज सब लोग आइंस्टीन होते, आज सब लोग न्यूटन होते। तो केवल अनुकरण करने के माध्यम से हम सीख नहीं सकते हैं, जब तक बच्चा खुद से प्रयास नहीं करेगा तब तक नहीं सीख पाएगा। ठीक है, तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, कक्षा हेतु कुछ कठोर नियम बनाना तथा यह सुनिश्चित करना कि उनका कड़ाई से पालन होना चाहिए। कठोर नियम हमेशा ही निगेटिव सेंस देता है। कैसे, इसको एक उदाहरण से मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए समावेशी कक्षा है जिसमें कुछ बच्चे श्रवण बाधित हैं, कुछ बच्चे दृष्टिबाधित हैं और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि, कि बोल नहीं सकते। अब मान लीजिए कोई धारा प्रवाह बच्चा बोल रहा है तो आप सबको थोड़ी कहेंगे कि आप उसको देख करके उसको उसके बोले गए भाषा को रिपीट करिए। अब मान लीजिए जो बोल नहीं सकता है या फिर जो श्रवण बाधित है, जो सुन नहीं सकता, जब उसको सुनेगा ही नहीं तो उसको कैसे रिएक्ट कर पाएगा। तो ये बिल्कुल निगेटिव था कि सबके लिए एक कठोर नियम नहीं हो सकता है। चूंकि आज हम लोग बाल केंद्रित शिक्षा की बात करते हैं तो बच्चे की आवश्यकता के अनुसार आपको पाठ्यक्रम को ढालना है। तो ये निगेटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। बात करेंगे ऑप्शन नंबर चार की, यह सुनिश्चित करना कि भाषा की कक्षा में सुविधा वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों की कठिन परिश्रम करना है। यहां पर देख लीजिए, बच्चा जो है वो सुविधा वंचित है, मतलब कि उसको वो सभी फैसिलिटीज नहीं मिली हैं जो कि कक्षा के अन्य बच्चों को मिली हैं। अब बच्चा पहले से ही अपने आप को एक संकुचित भावनाओं से ग्रसित पाएगा कि अन्य बच्चे कितने अमीर हैं या फिर इनके पास सभी सुविधाएं हैं, मेरे पास नहीं है। अब जब बच्चे से आप और ज़्यादा कठिन परिश्रम कराएंगे तो उसके मन में तो और ज़्यादा हीन भावना आ जाएगी कि मैं एक तो पहले से ही सुविधा वंचित हूँ और मुझे और कठिन परिश्रम करना पड़ रहा है। तो बच्चा इससे कठिन एक तरीके से हीन भावना के शिकार होने की वजह से कक्षा के परिवेश का अपने आप को हिस्सा नहीं समझेगा, जिसकी वजह से उसकी रुचि धीरे धीरे खत्म होगी। रुचि खत्म होगा तो फिर इंटरनल मोटिवेशन खत्म होगा, इंटरनल मोटिवेशन खत्म हुआ तो वो अधिगम में पार्टिसिपेट करना ही नहीं चाहेगा या फिर अधिगम उसका अर्थपूर्ण नहीं होगा। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए क्या कहा जा रहा है, यह सुनिश्चित करना कि उसकी कक्षा में सभी विद्यार्थी महसूस करें कि उन्हें स्वीकृत एवं महत्व दिया जा रहा है। स्वीकृत एवं महत्व का मतलब क्या हुआ, जैसे कि मान लीजिए कोई श्रवण बाधित है, कोई दृष्टि बाधित है, कोई वंचित पृष्ठभूमि से आया है, तो सबको स्वीकृति देना, सबकी भावनाओं का सम्मान करना, मतलब कि जिसकी जैसी आवश्यकता है उसके अनुरूप रिएक्ट करना एज ए टीचर आपको, ठीक है, उसको स्वीकृति देना, महत्व दिया जा रहा है, चाहे वह किसी भी भाषा, सामाजिक एवं सांस्कृतिक पृष्ठभूमि से संबंध रखता हो। देखिए अब इसका मतलब ये हुआ, सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि कहने का मतलब कि मान लीजिए कोई उड़ीसा से आया हुआ बालक है, उसकी लैंग्वेज उड़ी, उड़िया हो सकती है, कोई पंजाब से आया हुआ बालक होगा उसकी लैंग्वेज पंजाबी हो सकती है, कोई आ, म, आ, साउथ से आया होगा उसकी तेलुगु या फिर मलयालम हो सकती है, कोई यूपी का होगा तो उसकी हिंदी हो सकती है। मतलब सबकी सांस्कृतिक पृष्ठभूमि अलग अलग हो गई, इसकी वजह से उसकी भाषा भी अलग हो जाएगी। तो यहाँ पर किसी को आप ये नहीं कहेंगे कि आप अपनी मातृभाषा का यूज ना करिए, बल्कि मातृभाषा का यूज करने का उसको मौका देंगे ताकि वो अपने आप को परिवेश का हिस्सा समझे। और बहुभाषिकता को एनसीएफ 2005 ने एक तरीके से संसाधन के रूप में देखा है, तो ये सबसे ज़्यादा पॉजिटिव था और यही आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब है। अगला प्रश्न है, भारतीय कक्षाएं बहुभाषी होती हैं। बहुभाषी का मतलब मल्टीलिंगुअल होती हैं कि यानी एक से ज़्यादा भाषाएं कक्षा में बोली जाती हैं। बहुभाषिकता के इस संदर्भ को ध्यान में रखते हुए प्राथमिक स्तर पर बहुभाषी कक्षा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त होगा? देखिए बहुभाषी कक्षा का मतलब ये होता है कि अलग-अलग पृष्ठभूमि से बच्चे आए हो सकते हैं, जैसे कि पिछले प्रश्न में हमने उदाहरण देखा, पंजाब से आया हुआ बच्चा हो सकता है, यूपी का हो सकता है, साउथ का हो सकता है, उड़ीसा का हो सकता है, केरल का हो सकता है, सब सबकी भाषाएं अलग-अलग होंगी, ठीक है। तो सबको अपने मदर टंग में पढ़ाना ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 बता रहा है। लेकिन क्या ये संभव है कि टीचर सभी भाषाएं जान रहा हो? संभव ही नहीं है। तो आपको एज ए टीचर ये करना है कि आप सबकी भाषा नहीं बोल सकते, लेकिन उनको उनकी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए उनकी भाषा में बोलने का मौका देना चाहिए, ये बहुभाषिकता कहता है, ठीक है। या फिर आपकी कक्षा के जो बच्चे हैं वो किसी दूसरे राज्य की, ऐसा नहीं है कि दस राज्य से संबंधित जो उनका मदर टंग अलग अलग होगा, तो सबको सबकी भाषा नहीं सिखाया जा सकता है। तो बहुभाषिकता का मतलब ये होता है कि बेसिकली जिस भी मदर टंग के बच्चे हैं सबको अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस करने के लिए उनकी मदर टंग में छूट दी जानी चाहिए। तो ये बहुभाषिकता होती है, यानी कि सबके मदर टंग का सम्मान करना है, सबकी भाषा का सम्मान करना है एज ए टीचर आपको। अब चलिए विकल्पों को शुरू करते हैं। पहला विकल्प दिया गया, शिक्षक को शिक्षार्थी की भाषा को नज़रअंदाज करते हुए विद्यालय की भाषा पर ध्यान देना चाहिए। पहला क्या कह रहा है कि उनकी मदर टंग को आप नज़रअंदाज कर दीजिए और उनको स्कूल की भाषा पर ध्यान देने के लिए कहिए। क्या ये संभव है? अगर बच्चा प्राइमरी में आया हुआ है और केवल वो मदर टंग जान रहा है, अगर मान लीजिए कि केवल वो उड़िया लैंग्वेज जान रहा है और अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है और बार बार आप उसे डांट रहे हैं कि स्कूल की भाषा का प्रयोग करो, क्या वो कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। और जब आप जब वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं करेगा तब इंटरेक्शन नहीं हुआ और लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार उसका अधिगम होगा ही नहीं। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा विकल्प देखिए, घर की भाषा या फिर मातृभाषा घर पर बोलनी चाहिए ना कि विद्यालय में। ये निगेटिव है। क्यों? क्योंकि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कह रहा है कि बच्चों को प्राइमरी स्तर की शिक्षा उनके मातृभाषा में देनी है, जो घर की भाषा है उसमें देनी है, और ये विकल्प उसका अपोज कर रहा है, इस वजह से निगेटिव था, उत्तर नहीं होगा। तीसरा विकल्प देखिए, भारत में एकल भाषी विद्यालय होना चाहिए तथा विद्यार्थियों को उनकी भाषा की प्राथमिकता के अनुसार प्रवेश देना चाहिए।
यानी कि ये कहा जा रहा है कि जैसे जिस भी लैंग्वेज बच्चा बोल रहा है, मतलब जो भी उसका मदर टंग है, उसको प्राथमिकता के अनुसार प्रवेश देना चाहिए। मतलब कि कोई उड़िया बोल रहा है तो उसको उड़िया वाले स्कूल में डालना चाहिए, कोई पंजाबी बोल रहा है तो उसको पंजाबी वाले स्कूल में डालना चाहिए, ये चीज़ें बोल रहा है। तो ये निगेटिव था। क्यों? क्योंकि इसके स्टार्टिंग में कहा जा रहा है कि भारत में एकल भाषी विद्यालय होना चाहिए, जो कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस इसका पूरी तरीके से अपोज कर रहा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस ये कहता है कि बहुभाषिकता पर जोर देना है। मतलब कि आज हम लोग अगर प्राइमरी, अपर प्राइमरी की बात करते हैं तो दो लैंग्वेज तो यहाँ पढ़ाया ही जाता है, एक तो आपका मदर टंग और दूसरा अंग्रेजी। और जैसे ही आप सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी में जाते हैं तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस ये कहता है कि अब आपको एक फॉरेन लैंग्वेज भी पढ़ाया जाएगा, जाएगा, जैसे कि जापानीज हो गया, चाइनीज हो गया, ये सभी फॉरेन लैंग्वेज में से कोई एक लैंग्वेज आपको चुनना होगा। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति तो, तो बहुभाषिकता पर जोर दे रहा है और विकल्प कह रहा है कि एक भाषा में पढ़ाया जाना चाहिए, तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर चार देखिए क्या कहा जा रहा है, शिक्षक शिक्षार्थियों को उनकी स्वयं की भाषा, यानी स्वयं की भाषा क्या होती है, मदर टंग होती है, में संप्रेषण करने एवं अभिव्यक्त हेतु प्रोत्साहित करें तथा उनके विचारों को सम्मान दें। ये सबसे ज्यादा पॉजिटिव था और यही आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षक ऐसा कार्य दें जो जोड़े या फिर समूह में किया जा सके, क्योंकि तो जोड़े और समूह में करने का जो उद्देश्य है वो लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत को एडॉप्ट करना है कि लेव वाइगोत्स्की ने बताया था कि बच्चे अंतःक्रिया के माध्यम से, इंटरेक्शन के माध्यम से ही सीखते हैं। तो जो भी विकल्प आपको इंटरेक्शन करने का मौका दिए जाने के संदर्भ में होगा वही आपका सही उत्तर होगा। पहले विकल्प से शुरुआत करेंगे। पहला विकल्प दिया गया, जब बच्चे एक साथ कार्य करेंगे तो वो अपना कार्य शीघ्र समाप्त करेंगे और सक्षम होंगे। कार्य को जल्दी खत्म करना उद्देश्य नहीं है उनको ग्रुप में काम कराने का, बल्कि इंटरेक्शन के माध्यम से सीखना उनका प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए। तो ये विकल्प निगेटिव था, उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, इससे शिक्षक का कार्य कम होता है क्योंकि उसके समूह अवलोकन की तुलना में प्रत्येक बच्चे पर व्यक्तिगत ध्यान देना कठिन है। ये भी निगेटिव है क्योंकि बच्चे को ग्रुप में इसलिए नहीं बांटा जा रहा है कि टीचर को अवलोकन कम करना पड़े, बल्कि इस वजह से बांटा जा रहा है कि क्योंकि वह दूसरों से इंटरेक्शन करे और इंटरेक्शन के माध्यम से सीखे। तो ये भी गलत हो गया। चौथा विकल्प देखिए, यह उनके बीच अधिक अंक प्राप्त करने की प्रतियोगिता को बढ़ावा देता है। देखिए मैं बार बार कह रहा हूं, जहां पर भी अधिक अंक, केवल अंक प्राप्त करने के लिए कभी भी बच्चे का अधिगम नहीं कराया जाता है। तो ये निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर तीन देखिए क्या कहा जा रहा है, इस प्रकार के अर्थपूर्ण कार्यों से बच्चे एक दूसरे की सहायता करते हैं और सीखते हैं। लेव वाइगोत्स्की ने यही बताया था कि जितना ज़्यादा सामाजिक अंतःक्रिया बच्चा करेगा उतना ज़्यादा उसका अधिगम अर्थपूर्ण होगा। तो यही आपका सबसे अप्रोप्रिएट है और यही आपका सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों ये प्रश्नों की श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। और साथ ही साथ सभी सब्जेक्ट्स के पेडागॉजी को देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा इस वीडियो के बाद से। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।